रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम वीकेंड चर्चा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज जो उद्देश्य है और आज जो मुद्दा है बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजनीति लगातार गर्माती जा रही है और राजनीति के चर्चाओं में दौर है वो लगातार चलता जा रहा है। तो कहीं नीतीश, अखिलेश, मुलायम सिंह यादव की मुलाकात की चर्चाएं भी हो रही हैं। अभी हाल में ही जब नीतीश कुमार दिल्ली दौरे पर गए थे, उसके बाद उन्होंने मेदांता जाकर मुलायम सिंह यादव से मुलाकात की। अखिलेश यादव वहां से पहले से मौजूद थे। सीताराम येचुरी से मुलाकात की, ओम प्रकाश चौटाला से मुलाकात की, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मुलाकात की। तो जो मुलाकातों का दौर रहा बड़ा बड़ा रहा और निश्चित रूप से ये भी माना जा रहा था कि नीतीश कुमार गठ महागठबंधन को यानी मजबूत करने का प्रयास कर रहे हैं। गठबंधन की जो पहल है वो नीतीश कुमार ने कर दी है और कुछ तरह की होल्डिंग्स जो है वो बिहार में भी लगी थी। और जब तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार ने दोबारा सरकार बनाई थी बीजेपी से गठबंधन से अलग होने के बाद, उसके बाद बिहार में तमाम तरह की होर्डिंग लगी थी और होर्डिंग में कहा गया था कि अब प्रदेश बदला है फिर देश बदलेगा। यानी नीतीश कुमार को प्रदेश स्तर से उठाकर और देश स्तर की बात, यानी नीतीश कुमार ने पहले प्रदेश में बदलाव किया और अब बदलाव वह देश में भी कर सकते हैं। तो ऐसी एक आज होर्डिंग समाजवादी पार्टी कार्यालय के बाहर देखने को मिली पोस्टर। उस पोस्टर में लिखा हुआ था साफ तौर पर कि नीतीश और बिहार, यूपी और बिहार, जहां पर आपका यूपी को अखिलेश यादव बताया गया था और बिहार नीतीश कुमार बताया गया, यूपी और बिहार और गई मोदी सरकार। इस तरह का एक जो है पोस्टर है वो इस समय चर्चा में है, क्योंकि ये चिपका हुआ था समाजवादी पार्टी के कार्यालय के आसपास। इसके बाद अगर हम ट्वीट वार की बात करें तो लगातार अखिलेश यादव केशव प्रसाद मौर्य के बीच जो ट्वीट वार चलती चली आ रही है। हालांकि ये वार पहले विधानसभा में भी हुई थी और बड़ी संजीदगी से इसको खत्म कराया गया था, पर जिस तरह से वहां पर आपस में आरोप प्रत्यारोप हुए थे वो बहुत ही सोचने वाले थे। जिस तरह की भाषा का उपयोग किया गया था उस भाषा का उपयोग कतई देश की लोकतंत्र में मान्य नहीं है। खैर, इसके इतर जहां पर बाकी युद्ध चल रहा है, अखिलेश यादव एक निजी चैनल में इंटरव्यू के माध्यम से बताया कि केशव प्रसाद मौर्य ऐसा गलत हो रहा है, वो आप अगर वो सौ विधायक उनके पास है तो वो आए और समाजवादी पार्टी उनको समर्थन दे देगी। तो केशव प्रसाद मौर्य का कहना था कि उनको जरूरत नहीं है, अखिलेश डूबता हुआ जहाज है और अखिलेश की बातें केवल बयाना है, इनसे कोई लेना देना नहीं है, पहले अपनी पार्टी देखे उसके बाद हमको बताएं। तो वहीं बसपा सुप्रीमो मायावती भी इस युद्ध में उतर आई है और उन्होंने समाजवादी पार्टी को बीजेपी का साथ बताया है। उन्होंने कहा है समाजवादी पार्टी बीजेपी का साथ दे रही है और समाजवादी पार्टी मुख्य विपक्षी पार्टी होने के बावजूद उसने बीजेपी को वॉकओवर दे दिया है।
इस तरह की चर्चा हो रही है। तो वहीं महत्वपूर्ण चर्चा ये भी है कि, कि समाजवादी पार्टी के गठबंधन के साथ ही रहे सुभाषपा वो अलग हो चुके हैं, हालांकि वो खुद भी इस समय आपसी मतभेद से परेशान है। तो दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो प्रसपा अध्यक्ष या प्रसपा के जो प्रमुख हैं शिवपाल सिंह यादव, उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि इस बार वो किसी गठबंधन में शामिल नहीं होंगे और सपा से बिल्कुल शामिल नहीं। उन्होंने साफ दो टूक कह दिया है कि समाजवादी पार्टी के साथ नहीं जाएंगे और वो अलग चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने ये उन्होंने अभी कुछ दिनों पहले यदुकुल पुनः जागरण मिशन के माध्यम से भी ये बात स्पष्ट कर दी है कि यादव बिरादरी को अपने पक्ष में करने का उनका प्रयास है, वो भी हो सकता है आगे जाकर समाजवादी पार्टी के लिए कुछ नुकसानदेह साबित हो। तो वहीं रालोद के में भी स्पष्ट कर दिया है कि आगामी जो निकाय चुनाव है वो निकाय चुनाव वो अलग लड़ते नजर आएंगे, समाजवादी पार्टी से अलग। महत्वपूर्ण चर्चा का विषय है, कुछ बयान सुनते हैं, उसके फिर चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
समाजवादी पार्टी में तो जाना नहीं है, क्लियर। मुझे समाजवादी पार्टी से कोई समझौता नहीं करना है। बहुत धोखा खा चुके हैं, कई बार धोखा खा चुके हैं, तो उनके साथ तो जाना नहीं है। और शेष बची है बातें, जब चुनाव नज़दीक होगा तब मुझे किसके साथ गठबंधन करना है वो तो तभी होगा। अभी अभी तो मैं केवल अपने संगठन को मजबूत कर, कर रहे हैं।
सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम बात करते हैं कि ट्विटर वार की, ट्विटर वार की बात यहाँ पर होती है, बात यहाँ पर सियासत की होती है, बात यहाँ मुद्दों की होती है, पर जनता के मुद्दे कहाँ चले जाते हैं ये बात स्पष्ट नहीं हो पाती है। क्योंकि हम बात तो करते हैं पर जनता के मुद्दों पर अब भी कोई बात करना नहीं चाहता। यहाँ पर बात विधायकों को अपने पाले में करने की होती है, यहाँ बात किसी को मुख्यमंत्री बनाने की होती है, यहाँ बात किसी को उसका यार बताने की होती है, यहाँ बात महागठबंधन को मजबूत करने की होती है, पर जनता के मुद्दों की बात यहाँ कोई करना नहीं चाहता। और जो जनता के मुद्दे हैं फिलहाल इस पूरी पटकथा से गायब हैं। महत्वपूर्ण चर्चा का विषय है, उसमें उन्होंने क्या मेहमान जुड़ चुके हैं। संतोष सिंह भारतीय जनता पार्टी से अपना पक्ष रखेंगे, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तारिक खान समाजवादी पार्टी के रूप में अपना पक्ष रखेंगे, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और सत्यजीत अटवारा प्रवक्ता प्रसपा के रूप में अपना पक्ष रखते नजर आएंगे। इस चर्चा के विषय में बहुत महत्वपूर्ण स्वागत है आप सभी का। तो जो पहला हमारा सवाल रहेगा वो संतोष सिंह जो नेता भाजपा उनसे रहेगा। संतोष भाई, अखिलेश यादव लगातार केशव प्रसाद मौर्य पर बयानबाजी कर रहे हैं, लगातार ट्वीट वार कर रहे हैं, और जिस तरह से आज एक पोस्टर जारी हुआ I P Singh का, जिसमें उन्होंने कहा है कि नीतीश और अखिलेश यादव की फोटो लगाकर उन्होंने लिखा है कि यू पी और बिहार गई मोदी सरकार। क्या मानते इस तरह के पोस्टरबाजी से?
देखिए गौरव जी, आ, जितने राजनीतिक दल हैं सबको अपना अपना संवैधानिक अधिकार मिला हुआ है।
जी
सब लोग अपने अपने तरीके से सत्ता पक्ष में रह के, विपक्ष में रह के अपनी अपनी टीका टिप्पणी करते हैं। मैं बहुत ज्यादा इन लोगों पे नहीं कोई टीका टिप्पणी करूंगा, बड़े लीडर्स हैं, लेकिन एक बात जरूर कहूंगा, विगत कुछ दिनों से लगातार इस तरह की बातें, जब से बिहार में सरकार बदली है, जब से बिहार में सरकार बनी है नीतीश जी के नेतृत्व में, तेजस्वी जी के नेतृत्व में, तब से बहुत सारी खबरें आ रही हैं।
जी।
हम किसी के खबर पे टीका टिप्पणी नहीं करेंगे, इतना जरूर कहूंगा कि देश ने देखा है कि कौन कैसा नेतृत्व करता है, किसके अंदर नेतृत्व करने की कितनी क्षमता है, कौन देश का नेता है। ये हमको और आपको किसी को आ, मुझे नहीं लगता कि कोई पार्टी और कोई पार्टी के लीडर्स गुमराह कर पाएंगे।
जी।
आ, रही बात अखिलेश यादव की ट्वीट की और केशव मौर्य मौर्य जी के बारे में जो कुछ भी वो बोल रहे हैं, इसके पहले भी, भी सदन में उनका आचरण लोगों ने देखा है कि किस तरह की भाषा का इस्तेमाल उन्होंने किया था, जबकि नेता प्रतिपक्ष हैं, एक महत्वपूर्ण कुर्सी पर बैठे हुए थे, मुख्यमंत्री रहे हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, अपने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, अपने पार्टी के मुलायम सिंह के पुत्र हैं, लेकिन उसके बाद भी उनका जो आचरण रहा है, जो राजनीतिक शिष्टाचार होनी चाहिए वह उनके अंदर तो है नहीं और सबने देखा। और मैं उनके पार्टी के लोगों से और उनके पार्टी के कार्यकर्ताओं के बारे में क्या कहूंगा, मैं मानता हूं कि मुलायम सिंह ने संघर्ष के दम पर संघर्ष के दम पर समाजवादी पार्टी को खड़ा किया है, लेकिन आज के आज के डेट में जो सपना देख रहे हैं नीतीश जी और माननीय अखिलेश यादव जी, और ये पोस्टर जो लग रहा है, ये तो हंसी के पात्र का पोस्टर है कि यूपी और बिहार और चली गई मोदी सरकार।
बिहार,
आ, मैं क्या बोलूं, इससे बड़ा आ, कोई हास्यास्पद न्यूज नहीं होगा। लेकिन एक एक बात जरूर कहूंगा कि ये ख्याली पुलाव है, मुंगेरी लाल के हसीन सपने मैं इसको कह सकता हूं। और मुझे नहीं लगता है कि आ, आने वाले समय में और दशकों तक कहीं भी भारतीय जनता पार्टी के इर्द गिर्द, देखिए हम देश की राजनीति करते हैं, हम राष्ट्रहित की राजनीति करते हैं, हमको मालूम है हमारे देश की सभ्यता और संस्कृति क्या है, हमारे पास रोड मैप है, हमारे पास विजन है, हमारी एक संस्था है, यहाँ कोई परिवारवाद नहीं है, कोई व्यक्ति विशेष की पार्टी नहीं है, यहाँ कोई व्यक्ति विशेष नेता नहीं है। हमारी पार्टी में कौन राष्ट्रीय अध्यक्ष होगा, कौन प्रधानमंत्री होगा, कौन राष्ट्रपति बनेगा, ये हमारे पार्टी के लोग और संगठन तय करता है और संवैधानिक ढांचे को लेकर के हम आगे बढ़ते हैं। और हमारी सरकार अगर उत्तर प्रदेश में और केंद्र में मोदी जी के नेतृत्व में जो काम हो रहा है उस पर लोगों ने विश्वास जताया। गौरव जी, मैंने कल भी आपके चैनल के डिबेट पे कहा था कि कैसे ये लोग बात कर रहे हैं, ये उत्तर प्रदेश की जनता है और समझदार है, और देश की जनता तो देश की जनता के बारे में मैं तो उनको सलाम करता हूँ, सैल्यूट करता हूँ देश की जनता को। उन्होंने मोदी जी को दोबारा प्रचंड बहुमत से कुर्सी पे बिठाया। और जो ये अंधविश्वास की बात करते थे कि नोएडा जाने पे कुर्सी नहीं रहती है, सी एम चले जाते हैं दोबारा को, यानी सैंतीस साल बाद उत्तर प्रदेश में दोबारा प्रचंड बहुमत से जीत करके पूज्य योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार मिली। और यकीन मानिए गौरव जी, आने वाले समय में ये जो भी नेता ख्याली पुलाव पका रहे हैं और मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं कि हम जाएंगे और हमको चौबीस में जनाधार मिलेगा, नीतीश जी अलग सपना देख रहे हैं मुख्यमंत्री बनेंगे, अखिलेश जी अलग सपना देख रहे हैं, ममता जी अलग सपना देख रही हैं, तमाम घटक दल के लोग हैं, तेजस्वी जी भी सपना देख रहे होंगे कि नीतीश जी चले जाएंगे तो हम बिहार के मुख्यमंत्री हो जाएंगे। तमाम ऐसे चेहरे हैं।
अरविंद केजरीवाल जी सपना देख रहे हैं, तमाम ऐसे चेहरे हैं, लेकिन आपसी सहमति किसी की नहीं है।
पर संतोष भाई यहाँ पर पर संतोष भाई यहाँ पर जी, गंभीरता से लेना इसलिए जरूरी है क्योंकि बिहार में सरकार थी गठबंधन की, वहां पर आपने ज्यादा सीटें जीती थी और वहां पर अब सरकार आपकी चली गई, नीतीश जाके तेजस्वी यादव से मिल गए, तो कहीं ना कहीं नुकसान तो आपका हुआ है ना बिहार में।
एजेंडे पे काम करेंगे। एक ही लक्ष्य है गौरव जी। देखिए दे, देखिए मैं राज राज राजनीति राजनीति में गठबंधन गठबंधन धर्म कैसे गठबंधन धर्म का पालन कैसे किया जाता है पंडित अटल बिहारी वाजपेयी ने उनतीस घटक दलों को लेकर के और शानदार सरकार चलाया था, सबने देखा था।
जी।
हम गठबंधन धर्म की मर्यादा में रह करके पालन मर्यादा में रह करके काम करते हैं। और नीतीश जी चले गए, उनको किस चीज का लालच था और किस चीज का मोह था मुझे नहीं मालूम। सुशासन की सरकार रही, एन डी ए के नेतृत्व में तीन बार मुख्यमंत्री बने। गौरव जी, इससे बड़ी विडंबना क्या हो सकती है कि जब तक आपको लोगों ने अवसर दिया, जब तक आप भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में काम किया, तब तक आपको सब कुछ अच्छा लग रहा था, तब को आप लग रहा था कि इससे बड़ी तो इससे बढ़िया ना कोई प्रधानमंत्री है, इससे बढ़िया कोई संगठन है, ना इससे बढ़िया कोई घटक दल है। हम मर्यादा में रह करके संगठन अपनी मर्यादा में रह करके अपने घटक दलों के साथ काम करते हैं, हम गठबंधन की गरिमा का पालन करते हैं। नीतीश जी को जो जो सपने दिखाए गए हैं, मुझे लगता है कि उस सपनों को साकार करने के लिए
नुकसान नुकसान होगा कि नहीं होगा?
जी सर,
बिहार में नुकसान होगा कि नहीं होगा आपको?
सर मैं ये नहीं जानता हूं, मुझे बिहार की जनता पे दस करोड़ से ज्यादा जनता है, उस जनता पे पूरा विश्वास है।
अच्छा।
कहीं कोई नुकसान नहीं होने जा रहा है गौरव जी, लोग बहुत समझदार हैं।
अच्छा।
नीतीश कुमार नीतीश कुमार के बारे में मैं कोई गलत टिप्पणी नहीं करूंगा, बस इतना उनको कहूंगा कि बुढ़ापे का समय है, अंतिम चुनाव आपने कह करके बिहार के लोगों को इमोशनली कह करके और आपने वोट अपील किया था, आपका समय आया है मार्गदर्शन देने का, आपको नेता और नेतृत्व बनने का आप, आपका समय नहीं रहा।
ठीक है,
आइए आकर के आकर के आप लोगों का मार्गदर्शन प्रदान, प्रधानमंत्री का ख्वाब देखना बहुत दूर की बात है। और मैं तो आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ, हमारे समाजवादी के भाई साहब हैं बैठे हैं और भी लोग आपके चैनल पे जुड़ेंगे, उन सबको कहता हूँ कि बहुत लंबे समय तक इंतजार करना पड़ेगा। पहले लीडरशिप डेवलप करिए, संगठन डेवलप करिए और देश को यकीन दिलाइए कि आपके नेतृत्व में देश शानदार चलेगा, तब लोग आपको मौका देंगे।
तारिक भाई तो मुस्कुरा रहे हैं। संतोष भाई, तारिक भाई
तारिक भाई अच्छी बात है, हमारे हमारे कार्यकर्ता है,
सिंह भाई ने कहा है कि मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं, कुछ नहीं है, ख्याली पुलाव है, कुछ नहीं होने वाला है।
भाई
जी,
यही सपना अस्सी में संजोग के पार्टी बनाई
जी।
तो जो भी पार्टी होती है वो ये सपना देखती है अस्सी में लाल कृष्ण आडवाणी ने जब अध्यक्ष थे वो, और अटल बिहारी वाजपेयी ने यह सपना नहीं देखा था क्या?
जी जी। जी जी।
तो जब वो दो बुढ़े, वो तब भी उनकी अच्छी खासी उम्र थी, जिनको आप बुढ़ा आज कह रहे हैं नीतीश, सम्मान के साथ कह रहा हूँ, आज अगर नीतीश साहब बुढ़े हैं तो जब अटल बिहारी वाजपेयी साहब प्रधानमंत्री बने थे तो उम्र क्या थी उनकी?
जी, जी,
क्या उम्र थी उनकी? अच्छी खासी उम्र थी, मैंने मतलब बचपन में देखा उनको, वो थे, लेकिन बड़ा सम्मान है उनके लिए मेरे मन में।
जी
अटल बिहारी वाजपेयी साहब एक अच्छे नेता थे और भारत के एक बेहतरीन लीडर थे, एक बेहतरीन वक्ता थे।
जी
ये मैं तारीफ करने से पीछे नहीं। दूसरी बात, उन्होंने गठबंधन धर्म की बात की। वाह भाई वाह, क्या गठबंधन धर्म बनाया है गौरव भाई।
जी।
एक आंकड़ा समझिए, बयालीस साल इनकी उम्र है। उम्र का मतलब मैं कह रहा हूँ बीजेपी की उम्र।
ऑडियो जरा आप करिए समाजवादी तारिक भाई का, तारिक भाई की आवाज नहीं सुनने में।
पैंतालीस गठबंधन तोड़ चुके हैं ये, पैंतालीस गठबंधन, बयालीस साल पार्टी की उम्र, उस बयालीस साल में पैंतालीस गठबंधन तोड़ चुके हैं।
जी। जी। जी।
समाजवादी की कितनी उम्र है आप जानते होंगे, बताने की जरूरत नहीं।
जी।
छह छह से आठ गठबंधन टूटे, करने की बात नहीं कर रहे, तोड़ने की बात कर रहे हैं।
जी।
विकिपीडिया ये जानकारी देता है, मैं नहीं दे रहा हूँ। नहीं दे रहा, मेरे पास कहाँ से आएगी इन्फॉर्मेशन? शायद विकिपीडिया को भी ये लोग एडिट करवा सकते हैं, हो सकता है चेंज करवा दे कुछ दिन में विकिपीडिया को। बहरहाल चेक करने वहां पर ये लिखा हुआ है। तो अब ये गठबंधन की बात करेंगे।
तारिक भाई वहां पर आवाज बड़ी डिस्टर्ब आ रही है, शोर बता रहा है आपके आसपास से।
और गौरव भाई एक चीज और, एक चीज और, अच्छा सुनिए, अब आ रही है आवाज।
जी।
तारिक भाई की आवाज ही नहीं है।
एक चीज और मैं कहना चाहता हूँ,
शोर बहुत आ रहा है। जी जी
एक चीज और मैं कहना चाह रहा हूँ कि इन, इनका आप ये देखिए कि ये कॉन्फिडेंस कहां से आता है कि इतने सालों तक आप नहीं आ पाए।
जी जी जी।
ये कहने के पीछे की वजह क्या है?
जी।
कभी राजनीति में आपने सुना कि किसी ने दावे के साथ कहा कि बीस साल तक आप नहीं आ पाएंगे?
जी।
कैसे? क्या सारे वोटर ने कान में आके बताया है कि भाई बीस साल तक हम आप ही को वोट देंगे?
अब आ, आठ साल तो होएगा ना, चौदह सत्रह उन्नीस बाईस, चार बार हो गया तो इसलिए।
अरे आपसे बीस कह रहे हैं भाई केशव प्रसाद मौर्य, गौरव भाई आपसे बीस पच्चीस, उसने विधानसभा में भी यही बात कही थी आप लोगों ने।
जी
अगर मैं कह रहा हूँ वो बेचने की बात करते हैं तो कैबिनेट मंत्री, इनके विधायक, इनके राजमंत्री अपनी संपत्तियां बेच के क्या रोड बनवा रहे हैं?
जी।
कैसे कह सकते हैं? वो बड़ा गैर जिम्मेदार स्टेटमेंट था मौर्य जी का। आपने कह दिया कि अपनी जमीन बेच के लाए हो क्या? तो इनके कैबिनेट मंत्री, इनके मुख्यमंत्री, इनके राज्य मंत्री, इनके विधायक अपनी संपत्ति गांव जवार की जमीनें बेच के रोडें बनवा रहे हैं क्या? दिन रात आप चिल्लाते हैं अस्पताल बनवा दिया, ये बनवा दिया, स्कूल बनवा दिया, घर बनवाया, कुछ नहीं है,
आवाज़ स्पष्ट की जाए, आवाज़ स्पष्ट नहीं आ रही है तारिक भाई की। जी
तो क्या बेच के बनवाया?
जी।
एक सेकंड मैं अपना वो निकाल लूं, चाहिए एक मिनट बस रुकिए।
जी जी
जी अब आ रही आवाज?
जी जी बिल्कुल आ रही है, स्पष्ट आ रही है, बोलिए।
हाँ, तो मैं वही कह रहा हूं कि ये ये स्टेटमेंट दिया जाएगा कि आपने ये बेच दिया, वो बेच दिया, तो कौन से विधायक अपना जमीन जायदाद बेच के बनवा रहा है?
जी।
यहाँ कैबिनेट मंत्री है, आपके राज्य मंत्री है, चालीस पचास, सब लोग अपनी संपत्ति बेच के काम करवा रहे हैं क्या?
जी। जी।
ये कहना ही गलत है कि किसी ने कुछ बेच के करवाया।
जी जी।
तो भाई सवाल तो आप ही ने उठाया, तो अब बता दीजिए कि कौन कौन नेताओं ने कितनी जमीनें बेची हैं।
जी।
और हमने हमारे ऊपर अगर आरोप लगा रहे हैं तो अब आप अब अभी आपकी सरकार है, यहीं से शुरू करते हैं।
जी। हम्म,
आप बता दीजिए कितना बेच बेच के बनवाया है, कितना योगी आदित्यनाथ साहब ने बेचा, कितना मौर्य जी ने बेचा है, कितना डिप्टी सी एम जो पिछले वाले थे उन्होंने बेचा है, क्या क्या बेचा है।
ठीक है। जी जी जी।
तो कैसी बात है, बेसर पैर की बात है।
वो तो अखिलेश यादव क्यों, भाई तो अखिलेश यादव क्यों कह रहे हैं भाई सौ विधायक लेके चले आओ?
अब
अखिलेश यादव को अपने आप पर भरोसा नहीं है क्या कि अगली बार सरकार बना लेंगे? वो क्यों सौ विधायक का उनको प्रलोभन दे रहे हैं कि आज ले गया ये?
बिल्कुल ऐसा गौरव भाई इनके पास पार्टियों को तोड़ने का पी एच डी है, रिसर्च है एक किताब लिख सकते हैं ये लोग कि दुनिया भर में पार्टियां कैसे तोड़ी जाएं।
जी, अच्छा जी, अच्छा। जी,
कोई स्टेट बचा नहीं है जिस स्टेट में इन लोगों ने घुस के तोड़फोड़ की ना हो, जहां पर दूसरों की सरकारें।
जी ठीक
ठीक है। अब अब मैं कह रहा हूं, अगर हम थोड़ी सी तोड़फोड़ की बात कर लेंगे तो इतना दर्द क्यों हो रहा है भाई?
जी
हमारे पास इतना पैसा कहाँ है?
जी,
अरे दस बीस हजार करोड़ रुपया हम लोग के पास कहाँ है? और एक बात बताइए, सबसे तेजी से अमीर आपकी पार्टी कैसे हुई? किन लोगों ने चंदा दिया है?
जी,
क्यों नहीं आप ऑडिट कराते हैं अपनी पार्टियों के चंदे का?
जी, तो आप मांग क्यों नहीं कर रहे भाई?
बीजेपी सबसे अमीर पार्टी कैसे बन गई?
आप मांग करिए, आप मांग करिए, मांग क्यों नहीं कर रहे आप?
सबसे बड़ा सवाल तो यही होता है। अरे भैया मांग करेंगे बिल्कुल मांग करेंगे बिल्कुल, यही तो मांग करने पहले हम ये कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि आपने आपने खूब खरीद फरोख्त की है पूरे हिंदुस्तान भर में।
जी, हाँ, डर हम्म ठीक है जी, जल्दी करिए। हाँ जी जी
बाला साहब बाला साहब की पार्टी तोड़ डाली, जो करना था मध्य प्रदेश में किया आपने, उत्तराखंड में किया, कोई स्टेट बचा नहीं है, गिनाने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट होगा, सब लोग जानते हैं।
जी, जी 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 जी
इसलिए कह रहा हूं मैं कि अपने अपने कॉलर के बटन खोलकर अंदर झांक लिया करें कुछ कहने से पहले सामने वाले।
जी ठीक है ठीक है
और मौर्य जी की बात में कोई सरकार नहीं था, मतलब इलॉजिकल बात थी।
हम्म जी
अंग्रेजी में एक वर्ड होता है इररेशनल गौरव भाई, इररेशनल मतलब आप अपनी बात को जस्टिफाई नहीं करा पाए, तो बिल्कुल इररेशनल बात थी, कहीं से उस बात को समझ में नहीं आ रहा था कि क्या कहना
जी जी। तो फिर सुभाषपा के ओम प्रकाश राजभर क्यों बोल रहा है कि भाई उनकी पार्टी तोड़ने में समाजवादी पार्टी का हाथ है, उनके लोग चले गए, बोल रहे समाजवादी पार्टी ने वहां तोड़वाया है।
चाहिए। हम क्यों हम क्यों तोड़ेंगे? सुभाषपा ये बी एस पी से जुड़े हुए लोग हैं, बगैर पैसे का इनका काम ही नहीं चलता गौरव भाई।
अब वो तो अच्छा जी,
इतना पैसा जमा करो, उतना पैसा जमा करो।
हाँ,
बानबे में बी एस पी से जिला अध्यक्ष थे, मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, पार्टी से ये कहा गया है कि इन लोगों के खिलाफ बहुत ज्यादा ना बोलो।
अब अब तो अलग हो गए, बोल सकते हैं भाई, वही तो बोल रहे हैं।
मैं तो पूरा ब्यौरा जानता हूँ, शिवपाल साहब का भी, इनका भी,
अच्छा, शिवपाल शिवपाल साहब तो आपके भाई आपके प्रणेता थे भी समाजवादी पार्टी के।
लेकिन लेकिन सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, बगैर पैसे के इनका एक कदम नहीं चलता इन लोगों का।
जी चलिए जवाब लेता हूँ,
बानबे में जिला अध्यक्ष थे बी एस पी के,
चलिए ठीक है। पर शिवपाल सिंह यादव पे जी, पर शिवपाल सिंह यादव की बात गलत की भैया।
जैसे बी एस पी चलती है वैसे ही पार्टी चलाना चाहते हैं वो भी, आप समझ लीजिए बात।
शिवपाल सिंह यादव पुराने आदमी रहे सपा के। हमारे साथ सत्यजीत भाई है। सत्यजीत भाई, ओम प्रकाश राजभर और शिवपाल सिंह यादव में निश्चित रूप से बहुत अंतर है, और यहाँ पर तारिक भाई का कहना है कि हम सबको जानते हैं, सबका विवरण जानते हैं। भाई क्या जवाब है भाई, क्या दिक्कत है?
इनकी आवाज साफ नहीं आ रही थी, पूरी बात समझ में नहीं आई क्या बोल रहे थे, और स्पष्ट
जी ये बोल रहे थे कि जी जी बोलिए बोलिए सत्यजीत भाई।
स्पष्ट आवाज नहीं ना आने की वजह से। लेकिन जो प्रश्न आपने किया है, दरअसल जब लोग इनके साथ होते हैं तो उनके लिए अच्छे होते हैं, और जैसे ही इनसे अलग कोई हो जाता है उसको अनाप शनाप बोलने लगते हैं।
जी जी अच्छा, हम्म हम्म जी
ये दिक्कत है। देखिए, अखिलेश यादव गठबंधन करना तो जानते हैं, लेकिन गठबंधन धर्म का निर्वहन करना नहीं जानते।
अच्छा,
अगर अखिलेश यादव जी गठबंधन धर्म का निर्वहन करना जानते तो शायद एक एक करके लोग इनसे कटते पिटते छटते ना चले जाते।
हम्म
ये दुर्भाग्य है।
जी
समाजवादी, देखिए, हम समाजवादी पार्टी की जब बात आती है तो आदरणीय शिवपाल सिंह वो शख्सियत हैं जो उन्नीस सौ बानवे में आदरणीय मुलायम सिंह यादव के साथ मिल करके उन्होंने समाजवादी पार्टी के संगठन की नींव डाली, और नींव ही नहीं डाली, दोनों भाइयों ने मिल करके उत्तर प्रदेश में चार बार हुकूमत तक पहुंचाया, चार बार सरकारें बनी और चौथी बार आदरणीय अखिलेश यादव को उत्तर प्रदेश की कमान सौंप दी।
जी जी नींव डाली, ठीक।
यद्यप वो पैराशूट से ही आए थे, कोई अनुभव नहीं था, धरातल पे कोई अनुभव नहीं था।
जी जी जी
इससे ये भी तारिक भाई भी इनकार नहीं कर सकते कि बाहर पढ़ते थे, ऑस्ट्रेलिया के पढ़ने के बाद जो है वापस आए और उनको सीधे यहाँ पे मुख्यमंत्री का ताज जो है उनके सिर पे पहना दिया।
हम्म जी ठीक।
देखिए, एक बात मैं स्पष्ट कर दूं कि जिस व्यक्ति ने, हमने कहा कि आदरणीय शिवपाल सिंह यादव की शख्सियत की जब बात आएगी तो जिस व्यक्ति ने अपने पैंतालीस साल को समाजवाद विचारधारा को, समाजवादी विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए पूरी तरीके से कुर्बानी दे दी हो, तो उसके ऊपर प्रश्न लगाना हमें लगता है कि हम हम जैसे छोटे लोगों के लिए अच्छा नहीं है।
हम्म जी जी जी
हम पूरे सब लोगों को, तारिक भाई को भी इसमें शामिल करते हैं, अपने आप को भी शामिल करते हैं।
अच्छा। जी जी
उनका एक राजनीतिक कैरियर है, राजनीतिक अनुभव है और सरकारें बनाई हैं, सरकारें चलाई हैं, सरकारें बिगाड़ी हैं, हर तरीके से उत्तर प्रदेश की चौबीस करोड़ आबादी के हित के लिए उन्होंने काम किया है।
जी जी हम्म
तो उन पर टिप्पणी करना जो है हमें नहीं लगता कि भले ही वो अलग दल में हो, समाजवादी दल अलग हो, प्रगतिशील समाजवादी दल अलग है, लेकिन टिप्पणी करना उचित नहीं है।
हम्म जी जी हम्म
देखिए, कमियों पे आप नजर डालिए, कमियों पे आप नजर डालेंगे तो कमियां उभर के आएंगी, ठीक है, लेकिन आ, समाजवादी विचारधारा के प्रति जो है अगर कोई धारणा की बात करे करे कि आदरणीय शिवपाल सिंह यादव समाजवादी विचारधारा को कभी उन्नत अवस्था में नहीं ले गए, तो हमें लगता है कि गलत होगा, तो उनके ऊपर टिप्पणी नहीं करनी चाहिए।
हम्म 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 तो जी सतीश भाई, ये पोस्टर, ये जो पोस्टर चला है अभी यूपी और बिहार गई मोदी सरकार, इस पर क्या कहेंगे भाई?
अब रही बात राजभर की,
अखिलेश यादव और नीतीश कुमार की फोटो लग के इस तरह का पोस्टर जारी हुआ है।
गौरव जी, सिर्फ ट्विटर और पोस्टर से काम चलने वाला नहीं है।
हम्म
यथार्थ के धरातल पर नेताओं को उतरना होगा, जमीन पर उतरना होगा, लोगों के साथ काम करना होगा।
हम्म हम्म जी
अगर लोगों के साथ काम करेंगे तो पोस्टर और ट्विटर का महत्व बढ़ेगा, लेकिन सिर्फ ट्विटर और पोस्टर के भरोसे जो है ये चाहें कि हम सरकार में आ जाए या जनता का विश्वास ले लें, तो हमें नहीं लगता कि ये बहुत अच्छा कदम होगा।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म तो आप आप सलाह क्यों नहीं दे रहे इनको?
सही मायने में पूछा जाए, सही मायने में गौरव जी अगर पूछा जाए, सही मायने में गौरव जी अगर पूछा जाए तो ट्विटर और पोस्टर के बजाय चौबीस करोड़ की आबादी के बीच में जाना चाहिए और उनसे जो है अपनी बात को रखना, उनके दुख दर्द कष्ट में शामिल होना चाहिए, उनकी परेशानियों में शामिल होना चाहिए।
आप सलाह जी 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 हम्म हम्म अच्छा ठीक है। आपने जी आज शिवपाल सिंह यादव ने कहा है कि हम किसी भी सूरत में सपा में शामिल नहीं होंगे।
और अगर
तो क्या भविष्य में ऐसा संकेत क्लियर है कि सपा में नहीं जाएंगे, या कोई फिर फिर डेट दी जाएगी कि हाँ हम डेट देंगे, हम इंतजार करेंगे, इस तरह की बात फिर तो सामने नहीं आने वाली है? सत्यजीत भाई, तारिक भाई मुस्कुरा रहे हैं बहुत जोर से।
गौरव गौरव जी देखिए, स्पष्ट कर दूं कि जब व्यक्ति लगातार छला जाए, लगातार पीड़ित हो और पीड़ा और छल जो है दंभ में आकर अगर हो तो दुर्भाग्यपूर्ण होता है।
जी जी हम्म अच्छा हम्म जी हम्म
आदरणीय शिवपाल सिंह यादव ने जो बात कही है, जरूर उनके मन में कोई पीड़ा होगी, कोई दर्द होगा और वो पीड़ा दर्द जो है उनको टीसती होगी जरूर जो है।
उनको छला गया, उनको छला गया उनको,
और मैं कहता हूं उत्तर प्रदेश की जनता को भी तो पीड़ा है, दर्द है कि आखिर समाजवादियों की सरकार बन क्यों नहीं पाई।
अच्छा जी जी
आदरणीय शिवपाल सिंह यादव यही तो चाहते थे कि समाजवादियों की सरकार बने और समाजवादी विचारधारा को उन्नत अवस्था में ले जाया जाए।
जी हम्म जी
जो जिस चीज को उन्होंने पल्लवित पुष्पित किया था, उस पल्लवित पुष्पित को आगे आकार दिया जाए, वो वट वृक्ष बने।
जी अच्छा।
लेकिन क्या वजह है कि दो हज़ार बारह में सरकार जब आदरणीय शिवपाल सिंह यादव, आदरणीय मुलायम सिंह यादव ने बनाई मिलकर के और उत्तर प्रदेश की हुकूमत पे आदरणीय अखिलेश यादव को बैठा दिया गया, तो क्या वजह है कि दो हज़ार सत्रह आते आते, देखिए फिर मैं स्पष्ट कर दूं कि दो हज़ार सत्रह में तो सैंतालीस थी, दो हज़ार बाईस में आते आते एक सौ दस पे सिमट गए, जबकि दो हज़ार बारह में दो सौ चौबीस सीटें आदरणीय शिवपाल सिंह यादव ने जिताई।
जी हम्म हम्म एक से ग्यारह जी जी
मैं कहता हूं गौरव जी कि आदरणीय शिवपाल सिंह यादव को अगर स्टार प्रचारक, देखिए दो चरण बीत गया था, स्टार प्रचारक नहीं बनाया
हम्म फिर आपका फिर आप झुकाव हो रहा है आपका सतीश भाई, फिर झुकाव जा रहा है आपका, फिर झुकाव हो रहा है अब।
गया, झुकाव नहीं जा रहा है। अगर स्टार प्रचारक के तौर पे उनको उस समय ही नियुक्त कर दिए गए होते और प्रदेश में भ्रमण करवाया गया होता, तो मैं दावे के साथ इस बात को कह सकता हूं कि इनकी सरकार बन जाती है और समाजवादियों पार्टी की सरकार समाजवादियों की सरकार होती।
हम्म वो वो बात तो निकल गई ना, वो बात तो निकल गई, वो बात तो निकल गई। ठीक है तारिक भाई मुस्कुरा, जवाब बाद में लेता हूँ, पहले संतोष भाई से जवाब लेता हूँ।
गौरव जी।
संतोष भाई जवाब दीजिए भाई। जी
आदरणीय मुलायम सिंह यादव जी का जो कुनबा है, माननीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी जो काम कर रही है, माननीय शिवपाल यादव, ये आपस के मसले पहले सलटा लें।
जी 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 हम्म
आपस में गठबंधन रहेगा नहीं रहेगा, कौन किसके दल में जाएगा, कहाँ जाएगा।
सलट सलट गया, सलट गया, बयान दे दिया उन्होंने। जी
सर सर ये आपस के जो आप डिबेट में आधा डिबेट तो हम लोग का इसी में चला जाता है कि सब शिवपाल जी क्या सोच रहे हैं, अखिलेश जी क्या सोच रहे हैं।
हम्म
मैं किसी के व्यक्तिगत परिवार और किसी व्यक्तिगत पार्टी में ना भारतीय जनता पार्टी बोलती है ना हम कभी जाना चाहेंगे।
हम्म जी जी जी
लेकिन एक बात जरूर कहेंगे, बड़ा अच्छा बात कहा है हमारे शिवपाल जी के पार्टी के प्रवक्ता साहब ने, बहुत अच्छी बात कही और मैं उससे इत्तेफाक रखता हूँ, हमारे पार्टी के नेता भी इत्तेफाक रखते हैं।
हम्म
सर ये सच्चाई है कि मुलायम सिंह के बाद समाजवादी पार्टी में किसी नेता को नेतृत्व करने का अधिकार था तो उसका नाम शिवपाल सिंह यादव था। इसमें कहीं से तो हमारी विचारधारा अलग हो सकती है, हम मतभेद होते।
अच्छा जी
जब नेता और नेतृत्व की बात आएगी तो शिवपाल यादव का कद अखिलेश यादव से बहुत ऊंचा है।
जी जी
उन्होंने संघर्ष देखा है मुलायम सिंह यादव का, उन्होंने संघर्ष देखा है समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं का।
ठीक जी
अखिलेश यादव क्या जानते हैं?
जी
अखिलेश यादव कोर कमेटी के लोगों के बारे में क्या अनुभव है, कोर कार्यकर्ता कौन है, क्या जानते हैं वो? तो ये बात बहुत अच्छी बोली है, हमको भी, हम उनसे इत्तेफाक रखते हैं। वो कहां जाएंगे, किसके साथ जाएंगे, किसके साथ उनका गठबंधन होगा, स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़ेंगे, मैं उसमें कोई टीका टिप्पणी नहीं करना चाहता।
जी जी हम्म
वो स्वतंत्र है, वो स्वतंत्र राजनीतिक दल है, कुछ भी डिसीजन लेंगे।
हम्म
हमारे समाजवादी पार्टी के हमारे तारिक भाई ने बात कहा कि हम तो गरीब पार्टी है, हमारे पास उतना पैसा कहाँ से आएगा।
हम्म हम्म
और तारिक भाई शायद आप भूल गए हैं कि सफाई की वो चकाचौंध, कई सौ करोड़ रुपए, सफाई महोत्सव, जब तक समाजवादी पार्टी की सरकार लखनऊ की कुर्सी पे बैठे हुए समाजवादी पार्टी के लोग मंत्री नेता रहते थे, बड़ी धूमधाम से सारे बॉलीवुड और हॉलीवुड के नेता और गायक और सिंगर आकर के तमाम तरह के नृत्य हुआ करते थे, कार्यक्रम हुआ करते, तो पैसा कहाँ से आता था?
हम्म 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 जी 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 हम्म जी अच्छा हम्म
अगर वो पार्टी फंड का पैसा नहीं था, सफाई महोत्सव हर साल मनाया जाता था।
अरे गौरव भाई को जवाब दे दीजिए।
तो गौरव जी आप भी नजर रखते हैं, मीडिया के लोग हैं, जरा बताइए वो सफाई महोत्सव कहाँ गायब हो गया?
जी बिल्कुल।
कहाँ गए वो बॉलीवुड के लोग, कहाँ गए वो कल्चरल प्रोग्राम, कहाँ गया वो पैसा?
और कह तो रहे गरीब पार्टी भाई, बोल तो रहे हैं, अरे बोल तो रहे हैं गरीब पार्टी है।
बताएं बताएं वो चीज कहाँ गए? अरे इनके पास पैसा भी है, इनके पास पैसा भी है, इनके पास शासन और सत्ता में आने की जो ललक बढ़ी हुई है, मैं इससे निवेदन करूंगा, मैं चाहता हूं कि हमारा विपक्ष मजबूत हो, हम चाहता हूं कि विपक्ष में बैठे लोग मजबूती तौर पे आवाज उठाएं, हम चाहते हैं कि हमको कोई अच्छी सलाह दे, लेकिन इनके पास ना सलाह है, ने, नेता प्रतिपक्ष इनके पास नहीं है कोई बढ़िया, और ना कोई बोलने वाला है, ना कोई कहने वाला है।
जी जी हाँ हम्म हम्म हाँ अच्छा हम्म
ये इंडिपेंडेंट एक व्यक्ति की पार्टी है जो अपने अहंकार में चूर है, जिनको ना जिनको ना अपने पार्टी का संविधान की चिंता है, ना अपने पार्टी के नेताओं की चिंता है, ना अपने पिताजी द्वारा बताई गई जो विरासत जो बनाया है उन्होंने मुलायम सिंह यादव ने, उनकी चिंता है, और ना ही समाजवादी कार्यकर्ताओं की चिंता।
अच्छा जी जी हम्म हम्म
बस इनकी एक ही चिंता है, एन केन प्रकरण, चाहे केंद्र में हो और चाहे राज्य में, हमको सत्ता मिले।
अच्छा
और गौरव जी बात हमको बताइए, मैं तारिक भाई से पूछना चाहूंगा, इनसे जवाब लेना चाहूंगा कि नीतीश कुमार के साथ, ममता जी के साथ, केजरीवाल के साथ, राहुल गांधी के साथ, सबके साथ मिलकर के गठबंधन करके आप मोदी को हराने चले हैं।
जी जी हम्म जी हम्म
मैं इनसे पूछना चाहता हूं, बताओ इनमें सबसे बड़ा नेता आप किसको मानते हो?
जी
समाजवादी पार्टी आधिकारिक रूप से बताए कि महागठबंधन का सबसे बड़ा चेहरा और सबसे बड़ा नेता कौन होगा?
जी
क्या गठबंधन के लोग अखिलेश को स्वीकार करेंगे?
जी
क्या गठबंधन के लोग राहुल को स्वीकार करेंगे?
हम्म
क्या गठबंधन के लोग केजरीवाल को स्वीकार करेंगे? क्या गठबंधन के लोग ममता को स्वीकार करेंगे?
ठीक,
इनके पास एक नेता का नाम बताएं तारिक भाई, हम कल से ही उनको अपना नेता मानेंगे।
मुस्कुरा रहा है भी जब आपकी बात सुनकर वो।
और समाजवादी पार्टी के लोग हमको बताएं कि किसको बड़ा नेता मानते हैं, कौन इनका नेतृत्व करेगा महागठबंधन का?
जी चलिए ठीक है सर, जवाब लेते जवाब संतू भाई जवाब ले लेते हैं। तारिक भाई, भैया आप कहाँ से सफाई महोत्सव कराते थे भाई?
एक बात तो साबित हो गई गौरव भाई,
जी जी जी
गौरव भाई एक बात तो साबित हो गई कि विचारधारा ट्रांसफर होती है।
अच्छा
जेल से चिट्ठी लिख के माफी मांगने वालों की विचारधारा ट्रांसफर हुई और साथ में बांटों की राजनीति भी ट्रांसफर हुई कि कैसे तोड़ दो।
अच्छा,
देखिए, आप देखिए, कभी हमने नहीं पूछा कि कौन से स्टेट में किसको बनाओगे नेता, लेकिन देखिए बांटने की राजनीति आ गई, विचारधारा ट्रांसफर होती है, ये तो साबित हो गया और साबित हुई।
जी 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 जी।
जो लोग अंदर से मदद कर रहे थे अंग्रेजों को, तो वो तो बांटने की राजनीति थी। अब मैं ये कह रहा हूं कि आप जानना चाहते हैं कि इनमें सबसे बड़ा नेता कौन है, क्या जरूरत है सबसे बड़ा नेता होने की?
हम्म।
अभी से आप झगड़ा करवाना चाहते हैं, आप नहीं चाहते कि
हम्म। हम्म। जी। तर तर आपकी आवाज नहीं आ रही है।
मैं कह रहा हूं, अब आ रही आवाज? मैं कह रहा हूं कि ये कोई नया काम नहीं कर रहे गौरव, कांग्रेस ने भी यही काम किया लेकिन जो कांग्रेस की इंटेंसिटी थी ये काम करने की, इनकी इंटेंसिटी उनसे ज्यादा है, फ्रीक्वेंसी उनसे ज्यादा है, उनसे तेज वो ये काम करते हैं बात के किसी तरीके से।
जी बोलिए। जी जी जी। जी हाँ। अच्छा, जी
अब देखिए, लड़ाने के लिए ये पूरी एक एजेंडा चलेगा कि नेता कौन होगा, नीतीश, ममता, अखिलेश
हम्म।
और या केजरीवाल।
अच्छा,
ये ये मुहिम इनकी तरफ से चलाई।
जी
दूसरे बहुत वरिष्ठ है हमारे सुभाषपा के बड़े भाई, उनका बड़ा सम्मान करता हूं मैं।
जी
सत्रह साल सांसद रहे अखिलेश यादव साहब, उसके बाद शायद मुख्यमंत्री का पद मिला।
हम्म।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी पहले कोई मंत्री नहीं बने थे, सामान्य रूप से सांसद,
जी। जी।
कोई प्रशासनिक अनुभव नहीं था,
जी।
फिर भी आज गुणगान किया जाता है।
जी।
जब बने थे तब ये कहा जा रहा था कि क्या इससे पहले कैबिनेट में मंत्री होना चाहिए, सरकार चलाने का अनुभव नहीं है, मंत्री चलाने का अनुभव नहीं है।
हम्म। जी।
सवाल समाजवादी पार्टी ने इस बात पे कभी नहीं उठाया, क्योंकि इच्छा शक्ति होगी तो सरकार भी चलेगी और मंत्रालय भी चलेगा,
जी। हम्म। ठीक है,
और इच्छा शक्ति नहीं होगी तो कुछ भी नहीं चलेगा।
हम्म। जी। पर ये संतोष भाई क्यों कह रहे हैं कि सैफई महोत्सव बनाते थे उसके लिए पैसा कहाँ से आता था, अब आप अपने आप को गरीब पार्टी बना रहे हैं।
अरे गौरव भाई अमृत काल में इंटर कर गए हो आप, जानते हो नहीं जानते हो?
जी। अच्छा,
अमृत काल में घुस गए हो आप।
जी।
अब ये पच्चीस साल अमृत काल चलेगा। और क्या अमृत काल चल रहा है, सब अमृत बरस रहा है।
जी। अच्छा।
उसी में जब अमृत महोत्सव मनाया गया तो प्रतापगढ़ में डी एम एस पी और विधायक के सामने नृत्य बालाओं को नचाया गया।
जी। जी। जी।
शर्म आती है मुझको भारतीय जनता पार्टी की सरकार पे, और कोई एक्शन नहीं लिया गया।
अच्छा। अच्छा। जी।
मैं आपको भेजूंगा वीडियो गौरव भाई, प्रतापगढ़ में
जी। जी।
ठीक है सत्यजीत भाई जी,
सैफई की बात करते हैं, आपने कम नाच गाना, पचहत्तरवें महोत्सव पे नाच गाना कराने की क्या जरूरत बनता है उस टाइम पे?
जी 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 जी
लोक लुभावन गीत हो, लेकिन नृत्य बालाओं को नचाने का क्या औचित्य बनता है?
जी
भारतीय जनता पार्टी चली जाए और पता कर ले, उसके बाद देगी जवाब मुझे।
जी संतोष भाई जी जी संतोष भाई जवाब दिए, सत्य भाई भाई को लेते हैं।
जब पता कर ले प्रतापगढ़ में क्या हुआ था। लोक लुभावन गीत हो, लेकिन नृत्य बालाओं को नचाने का क्या औचित्य बनता है?
संतोष भाई जल्दी जवाब दीजिए। जी जी
भारतीय जनता पार्टी चली जाए और पता कर ले, उसके बाद देगी जवाब मुझे।
जी
जब पता कर ले प्रतापगढ़ में क्या हुआ था।
जी
तारिक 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 भाई तारिक भाई आपकी बात आपकी बात हमको आधी समझ में आ रही थी, आधी नहीं आ रही थी, क्योंकि आपका ऑडियो कट हो रहा था।
जी जी बोले।
मुझे एक चीज समझ में नहीं आ रहा कि घुमा फिरा के इतना सब बात करने से करने से बढ़िया है आप एक बार अपने एक महागठबंधन के नेता का नाम बता देते, या हमने वो पूछा उसका जवाब देते।
हम्म हम्म
दूसरा मैंने आपसे पूछा कि सफाई महोत्सव अचानक से बंद क्यों हो गया, आखिर सफाई में सूखा क्यों पड़ गया, कहाँ गए वहां के हॉलीवुड बॉलीवुड के कलाकार जो नृत्य करते थे, डांस करते थे, वो लोग कहाँ चले गए।
हम्म हम्म हम्म
हमने अगर आजादी के अमृत महोत्सव मना लिया तो आपने हमारे साथ ही मनाया था।
हम्म
हमने कहा था हर घर झंडा, तो आपने भी हर घर झंडा लगाया था। हम तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद देंगे देश के प्रति जो आपका प्रेम देखा हमने, हम राष्ट्र के प्रति प्रेम देखा आपने, हम तो कहीं से आपकी बात नहीं करने गए।
जी हम्म
रह गई बात, आप जो जो बेसिक चीजें हैं जिस पे हम चर्चा करने बैठे हैं, जिस पे हम बात करने बैठे हैं, आखिर गठबंधन का रोड मैप क्या है, उनकी उनकी नीति क्या है, उनका विजन क्या है, वो क्या सिर्फ मोदी को हटाने के लिए साथ सत्ता में आना चाहते हैं?
हम्म हम्म
क्या मोदी को हटाने के लिए ही वो कुर्सी पे बैठना चाहते हैं?
हम्म
और अगर बैठना चाहते हैं तो आप अपने गठबंधन के नेता का नाम बता दीजिए। और सबसे बड़ी बात, आप इन सब में किसको बड़ा नेता मानते हैं?
हम्म हम्म
जो आज गठबंधन गठबंधन चिल्ला रहे उसमें बड़ा नेता है कौन आपका? हमने बड़ा सिंपल सा सवाल किया है।
जी
भारतीय जनता पार्टी के अंदर संगठन है, संवैधानिक तरीके से पार्टी चलती है, पार्टी की कोर कमेटी बैठती है, संगठन अपना नाम तय करता है, हम अपना नेता चुनते हैं, वह नेता हमारे लिए पी एम और सी एम और राष्ट्रीय अध्यक्ष की कुर्सी पे बैठता है।
हम्म जी
तो हमारे पास तो विजन है, हमारे पास डेवलपमेंट के लिए भी विजन है, हमारे पास अपने भारतीय सभ्यता संस्कृति के लिए, हमारे पास सबका साथ सबका विकास का मूल मंत्र रखा हुआ है, हम तो सबके साथ मिलकर काम करते हैं।
जी जी हम्म ठीक ठीक
तारिक भाई, आपसे मैंने सिर्फ दो सवाल किए थे, उन दो सवालों का जवाब दे दीजिए। महागठबंधन का नेता कौन होगा, आपके हिसाब से बड़ा लीडर कौन है?
हम्म
और दूसरा, अगर आप अपने आप को गरीब मानते हैं तो वह हजारों करोड़ रुपए जो आपने पानी की तरह बहा दिया सैफई में, वो पैसे आते कहां से थे और अचानक से सैफई में सूखा कहां से पड़ गया, ये पैसे खत्म हो गए?
जी हम्म हम्म
आप ये बता। दूसरी चीज कि आपने सबसे बड़े अपने पार्टी के नेता, अगर मुलायम सिंह और अखिलेश यादव अपने आप को बड़ा नेता मानते थे तो उनका तीसरा सबसे बड़ा नेता शिवपाल यादव थे, तो आखिर शिवपाल यादव कहाँ चले गए?
जी जी
आजम खां कहाँ गायब हो गए? अचानक से जितने आपके बड़े बड़े चेहरे थे जिनको अगल बगल बैठा करके प्रेस कॉन्फ्रेंस किया करते थे आदरणीय मुलायम सिंह, वो बड़े लीडर्स गए कहाँ कहाँ गए?
ठीक जी जी
आपने सिर्फ अपने आप को डेवलप किया, आपने समाजवादी पार्टी की लीडरशिप डेवलपमेंट होने नहीं दिया।
जी संतोष भाई निकाय संतोष भाई निकाय चुनाव
अगर शायद समाजवादी पार्टी का लीडरशिप डेवलप हुआ रहता तो आज यहाँ बैठ करके आपके नेता प्रवक्ता पार्टी के बारे और संगठन के बारे में चर्चा करते तो हमको भी अच्छा लगता।
हम्म संत
हमको लगता कि पार्टी ने इनको चुनकर, पार्टी ने पार्टी ने बड़े कार्यकर्ता और अपने अपने नेताओं को मौका दिया है, अवसर दिया है, लेकिन वो स्वयं सब कुछ करना चाहते हैं, वो संभव नहीं है।
संतोष भाई ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है जी, जवाब लेता हूँ, अभी जवाब लेता हूँ, जवाब लेता हूँ, जवाब लेता हूँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जवाब लेता हूँ, जवाब लेता हूँ, जवाब लेता हूँ।
हमारे दो सवाल का जवाब दे दीजिए, महागठबंधन का नेता कौन और सफाई में सूखा क्यों पड़ गया? सफाई में जो अचानक से बाढ़ आया करती थी, अचानक से जो पैसे खर्चे हुआ करते थे, वो सफाई महोत्सव कहाँ हो गया?
पहले सतीश भाई से ले लूँ। सतीश भाई, निकाय चुनाव आने वाला है और इस बार क्या रणनीति रहने वाली है? क्योंकि आपने स्पष्ट कर दिया है कि इस बार आप किसी गठबंधन में शामिल नहीं होंगे, सपा से बिल्कुल भी शामिल नहीं होंगे, तो क्या रणनीति रहने वाली है? ये चुनाव आप किसके खिलाफ लड़ने वाले हैं?
देखिए, निकाय चुनाव में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी पूरे दमखम के साथ चुनाव मैदान में उतरेगी।
हम्म
आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवपाल सिंह यादव जी ने इस बात को कह दिया है, पहली बात।
जी जी
और दूसरी बात जो है कि हम जनता के बीच में जाएंगे, लोगों के सामने अपनी बात रखेंगे।
हम्म
और मेरा अपना मानना है जो है कि कोई भी पार्टी हो, अगर जनता के बीच में लगातार जाती है, लोगों से संवाद कायम रहता है, तो उस पार्टी को महत्व दिया जाता है।
जी।
और हमने संगठन को फिर से जो है खड़ा किया है और इस चुनाव के बाद जो है पुनः हमारी इकाई भंग की गई थी और संगठन हमारा खड़ा हो गया है।
जी। हम्म जी।
पचहत्तर जिलों में हमारे संगठन बन गए हैं, हर जिले के जिला अध्यक्ष हो गए हैं और हमारी प्रदेश की कार्यकारिणी भी तैयार हो चुकी है, राष्ट्रीय कार्यकारिणी पहले से तैयार थी।
हम्म जी।
तो ऐसी स्थिति में हम लोगों के बीच में जाएंगे, अपनी बात को रखेंगे, हम समाजवादी विचारधारा को आगे ले जाने का काम करेंगे। वह समाजवादी विचारधारा जो ममता पर आधारित है, जो समतामूलक समाज की रचना करना चाहती है, जो ममत्व पर आधारित है, जो हर उस व्यक्ति को जो अंतिम सिरे पे खड़ा है उसको लाभ पहुंचाने की बात करती है, जहां समानता है, जहां भेदभाव नहीं है और जहां बड़ा छोटा नहीं है, उस समाजवादी विचारधारा को हम आगे लाना चाहते हैं।
ठीक, जी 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 ठीक,
हम तथाकथित समाजवादी विचारधारा की बात नहीं करते।
जी।
जो समाजवाद लोहिया का है, जो जयप्रकाश का है, जो आचार्य नरेंद्र देव का है, उस समाजवाद की हम बात करते हैं।
तो तथाकथित किसके लिए बोल रहा है? जी जी।
सड़कों पर उतरने वाला, जब हम समाजवादी पार्टी में थे, आदरणीय शिवपाल सिंह यादव समाजवादी पार्टी को बल दे रहे थे, उस समय बोल मुलायम हल्ला बोल की रणनीति हम अपनाते थे और जहां जिस जगह पे जरूरत पड़ती थी वहां हम आंदोलन खड़ा करते थे।
हम्म जी हम्म जी।
अगर किसी को ऊपर कष्ट हुआ, पीड़ा हुई, दर्द हुआ और कहीं जरूरत महसूस हुई तो उस जगह हमारे नेता खड़े होते थे और बोल मुलायम हल्ला बोल के साथ जो है सरकार को चेताने का और सरकार को जगाने का काम करते थे। और जगाते ही नहीं थे, तब तक डटे रहते थे गौरव जी, जब तक कि निस्तारण नहीं हो जाता था।
जी जी ये ये तथा जी, ये तथाकथित की बात किसके लिए बोल रहे हैं आप?
फेसबुक नहीं था, ट्विटर नहीं था, और फेस फेसबुक ट्विटर के ना होने पर जनता के बीच में, देखिए फेसबुक और ट्विटर से काम चलने वाला नहीं है, बार बार मैं इस बात को कहूंगा, जनता के बीच में जाना होगा।
जी जी
और रही बात तथाकथित की, देखिए समाजवादी समाजवादी विचारधारा की जो मूल विचारधारा है उस पर कोई भी व्यक्ति अगर नहीं चलेगा तो तथाकथित कहा जाएगा।
जी जी जी
अब यह तय करना है समाज के लोगों को, समाज के बीच में लोग, बौद्धिक लोग जो हैं, उनको तय करना है कि तथाकथित समाजवादी कौन है।
जी चुनौती किसको, किसके खिलाफ चुनाव लड़े, चुनौती किसको मानते हैं, सपा को कि भाजपा को?
देखिए गौरव जी, सवाल इस बात का नहीं है कि समाजवादी पार्टी या भारतीय जनता पार्टी हमारे पक्ष प्रतिपक्ष में खड़ी है।
जी जी जी
सवाल इस बात का है कि जनता के बीच में जाकर के प्रगतिशील समाजवादी पार्टी अपनी बातों को, अपने संदर्भ को कैसे रखती है।
जी जी जी।
अगर हम अपनी बातों को रखने में कामयाब हो गए तो हम किसी को हराने के लिए नहीं, हम जनता के हित के लिए, लोक हित के लिए, लोक भावनाओं के लिए काम करने के लिए, लोक मानस की उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए, उत्तर प्रदेश की चौबीस करोड़ की आबादी के भले के लिए काम करेंगे और आदरणीय शिवपाल सिंह यादव के विचारों को लोगों तक पहुंचाएंगे, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के विचारों को लोगों तक पहुंचाएंगे।
हम्म जी हम्म जी जी।
ये हमारा सिद्धांत है। रही बात भारतीय जनता पार्टी या समाजवादी पार्टी की, तो उनका अपना मकसद क्या है, कैसे है, कैसे रणनीति बनाएंगे, लेकिन हम इतना जानते हैं कि दो हज़ार चौबीस में और निकाय चुनाव में भी दोनों में हमारी उपस्थिति दर्ज रहेगी, इसमें कोई संशय नहीं है, कोई दो राय नहीं।
सतीश भाई जी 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 हम्म
गौरव जी,
यदुकुल यदुकुल पुनर्जागरण मिशन की शुरुआत भी कर दी है, क्या मानते हैं? यादव वोट में सेन लगाने का व्यवस्था है क्या इस मिशन, इसके लिए शुरुआत की है?
गौरव जी स्पष्ट कर दूं कि यदु पुनर् यदुकुल पुनर्जागरण मंच नहीं है, मिशन है।
जी हम्म मिशन मिशन ही बोल रहा हूँ जी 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 जी।
यदुकुल पुनर्जागरण,
आवाज़ नहीं आ रही सतीश भाई आप।
यदुकुल जो है वो इकाई है, और जब दहाई पे आपको पहुंचना होगा तो पहले इकाई का ही सहारा लेना होगा।
जी जी अच्छा।
अगर आप अपनी जात को, अपने वर्ग को, अपनी बिरादरी को खड़ा कर देते हैं, मैं तो ये कहता हूं कि हर व्यक्ति को, हर जाति को, अपने समाज को खड़ा कर ले पहले, तो अपने आप सब समाज भला हो जाएगा।
जी जी हम्म
तो
जी
जी जी करिए।
अगर यदुकुल पुनर्जागरण मिशन बना है तो इकाई दुरुस्त हो जाएगी,
जी
आज आवाज तो सही नहीं आ रही है, क्या दिक्कत क्या आ रही है?
दहाई हो जाएगी, आप भला हो जाएगा।
जी जी
लेकिन
कर दूं कि पूरे उत्तर प्रदेश में यादव
जी
यादव बिरादरी अगर देखती है आज की डेट में, तो उसके समझ में बात आ रही है कि आदरणीय शिवपाल सिंह यादव के रहते हुए किसी को चोट नहीं पहुंची, किसी को दुख नहीं पहुंचा, किसी को तकलीफ नहीं हुई।
जी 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 जी
अगर किसी को दुख, तकलीफ और चोट नहीं पहुंची है तो जाहिर सी बात है कि जब सरकारें थी या नहीं थी तब भी आदरणीय शिवपाल सिंह यादव ने उनके हक हकूक के लिए लड़ाई लड़ी, और उनके ही हक हकूक की लड़ाई की बात नहीं है गौरव जी, हम तो कहते हैं अगड़ा पिछड़ा, दलित, शोषित, वंचित समाज, चाहे जो वर्ग रहा हो, सबके लिए आदरणीय शिवपाल सिंह यादव ने लड़ाई लड़ने का काम किया है।
जी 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 जी। अभी सतीश भाई, अभी आप समाजवादी पार्टी को सलाह दे रहे थे कि धरातल पर उतरिए, धरातल पर मेहनत करिए, ट्वीट से कुछ होने वाला नहीं है, तो हम कब उम्मीद माने कि प्रसपा वाले कब रोड पर उतरने वाले हैं भाई?
जी गौरव जी, यहाँ फिर मैं एक बात आपसे कहना चाहूंगा और बताना चाहूंगा पैनल पे बैठे सभी लोगों से और देश की, प्रदेश की जनता से भी, आदरणीय शिवपाल सिंह यादव अभी इटावा में छह सौ मेडिकल कॉलेज के कर्मचारियों को जब निकाला गया तो पहले हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय आदित्य यादव बैठते हैं धरने पे, और उसी के तुरंत बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय शिवपाल सिंह यादव धरने पर बैठ जाते हैं और ये कहते हैं, देखिए दो दिन लगातार और स्वयं धरने पे बैठे और उन्होंने इस बात को कहा।
जी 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 अच्छा। जी जी जी
आज भी इलाहाबाद का दौरा है, प्रयागराज का दौरा है।
जी
देखिए हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी धरातल पर उतरते हैं, चौबीस घंटे काम करने वाले हैं आदरणीय शिवपाल सिंह यादव।
हम्म जी
और ना पता हो तो संवाद करने के लिए मेडिकल कॉलेज के लोगों ने बुलाया है, लेकिन अपनी शर्तों पे, देखिए उनकी शर्तों पर तो हम जाने वाले हैं नहीं, हम लोगों के हित हकूक के बात करते हैं।
जी जी। जी।
तो इस वजह से आदरणीय शिवपाल सिंह का आंदोलन जनता के साथ जो है लगातार बना रहेगा, इसमें कोई संशय या कोई दो राय नहीं है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है जी, ठीक है।
गौरव जी
तारिक भाई, तथाकथित समाजवादी पार्टी विचारधारा बताइए सतीश भाई ने कि जो कि जो विचारधारा होनी चाहिए वो अब रह नहीं गई सपा पार्टी में, क्या मानते हैं भाई इस बात को?
जी देखिए, समाजवादी, मैं मैं उनकी बात सुन नहीं पाया, मेरा कनेक्शन कट गया था, लेकिन फिर भी मैं फिर भी कह रहा हूं कि समाजवादी विचारधारा जो है गौरव भाई समाजवादी विचारधारा ये सिखाती है कि समाज का जो द...
<clears throat> दोबारा ले लेता हूँ। जी। जी, ये तथाकथित बोल रहे हैं उसको, जिस विचारधारा को तथाकथित जी आ रही है, बोलिए।
आवाज आ रही है गौरव भाई? जी आप कुछ कह रहे हैं, बोलिए बोलिए बोलिए।
जी, जिन्होंने कहा है तथाकथित समाजवादी पार्टी विचारधारा, आपके लिए बताया है।
नहीं नहीं, वो तो भाई वो कह सकते हैं, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि उसी विचारधारा पे जब तक जो समाज का जो निचला वर्ग है उसको बराबरी पे ना लगाया जाए, एक समता मूलक समाज की स्थापना ना की जाए, जिसकी जिस जिस जिसको सोशलिज्म कहते हैं, जिसकी शुरुआत एक जमाने में बहुत पहले कार्ल मार्क्स साहब ने की थी तो अब अब मैं ये कहता हूं कि उस उस विचारधारा को धरातल पे लाने के लिए समाजवादी पार्टी लड़ती रही।
जी जी, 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 हम्म।
नेताजी ने संघर्ष किया, कभी नहीं कहा गया, मैंने कभी नहीं कहा कि शिवपाल साहब ने संघर्ष नहीं किया।
हम्म।
नेताजी ने संघर्ष किया और तमाम समाजवादी नेता, एक तो नहीं।
जी जी।
जब समाजवादी पार्टी का गठन हुआ बेगम हजरत महल पार्क में, तो वहां पर वहां से उस गठन होने से लेकर, वो चाहे बेनी बाबू रहे हो, वो चाहे मोहन सिंह साहब रहे हो, और वो चाहे आजम खान साहब रहे हो, वो अभी के प्रदेश अध्यक्ष रहे हो, तमाम लोग थे, एक दो लोग नहीं थे, रामशरण दास साहब थे।
हम्म जी, जी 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 जी
मैं तो बहुत उम्र मेरी बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी देखा है मैंने अपने बचपन में इन लोगों को।
जी जी जी
इसलिए कह रहा हूँ उन उन विचारधाराओं को अखिलेश साहब आगे लेके चल रहे हैं, चलने का प्रयास कर रहे हैं।
जी जी जी।
अब अगर कोई पार्टी अलग हो जाती है, उसको पूरा अधिकार है अपने संगठन का विस्तार करने का, अपने तरीके से आगे ला ले जाने का।
हम्म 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 भाई तो आदर नहीं तो अलग तो हो ही जाएंगे, कह रहे हैं आदर नहीं देते आप लोग, आदर नहीं दिया आप लोगों ने तभी तो अलग हुए हैं।
लेकिन गौरव भाई, गौरव भाई आदर और अनादर की बात नहीं है, ये आपका मन था।
जी जी,
देखिए जबरदस्ती जबरदस्ती।
जी जी
एक बार अमित शाह का मुझे एक स्टेटमेंट याद आ रहा है, जब कहा जा रहा था फारूक फारूक अब्दुल्ला साहब लोकसभा में नहीं आए, तो उन्होंने कहा था कमेटी में बंदूक रख के तो ले नहीं आऊंगा मैं।
एक मिनट का मौका दीजिए।
जी।
तो ये अमित शाह का स्टेटमेंट, देखिए जबरदस्ती किसी से कुछ भी नहीं कराया जा सकता। आपका मन था तो आप आए।
अच्छा जी।
मैं ये बात खुल के कहता हूँ, आपको लग रहा था सरकार आ रही, वो मंत्रालय आपको फिर से चाहिए था, आप जनहित में काम करने के लिए आ रहे थे, नहीं कह रहा हूं मैं कि कुछ और करने के लिए, लेकिन आपको क्या जबरदस्ती तब बुलाया गया था?
जी, जी, जी जी, हम्म
न तब जबरदस्ती बुलाया गया था, ना आज कहा है कि जबरदस्ती चले जाए।
अगर सम्मान आपको अपनी पार्टी को, लेकिन हम लड़ रहे हैं, ये समाजवादी लोग हैं, ये पूरे हिंदुस्तान में चंद पार्टियां हैं जो भारतीय जनता पार्टी के साथ लड़ रही है, बाकी लोग दिल्ली जाकर मीटिंग कराएंगे
जवाब लेता हूँ सतीश भाई। जी अच्छा ठीक है
कि भैया ऐसा है कि हम किनारे किनारे चलेंगे और आपको दो चार कांटे आपके रास्ते से हटाते ही रहे।
जी। अच्छा जी
गौरव भाई, जो रास्ते में बीजेपी के कांटे हैं उनको हटाते रहेंगे, आप आराम से चलते रहिए।
हाँ
ये दिल्ली में जाकर मीटिंग कर कर तमाम पार्टियां, तमाम पार्टी जाकर कह आएंगे, हाथ जोड़ाएंगे कि भैया बचाए रहिएगा ई डी सी बी आई से।
अच्छा जी जी किसके लिए कह रहे हैं आप ये यार? किस किसके लिए कह रहे हैं ये बात? किसके लिए कह रहे हैं तारिक भाई ये बात?
किसी गौरव भाई सब कुछ कहलवाएंगे क्या?
नहीं तो बिल्कुल आप भाई स्पष्ट बोल रहे हैं, किसके लिए बोल रहे हैं भाई? यहाँ पर संतोष संतोष भाई बैठे बीजेपी से और तुम्हारा जी बैठे हैं प्रसपा से, तो, तो तुम्हारा जी के लिए बोल रहे हैं क्या, प्रसपा के लिए बोल रहे हैं?
<laughs> मैं कह रहा हूँ हिंदुस्तान में गौरव भाई, हिंदुस्तान में हिंदुस्तान में बहुत सी पार्टियां हैं कि नहीं, क्षेत्रीय पार्टियां बहुत सी।
जी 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 तो फिलहाल बैठे दो दो लोग बैठे हैं आपके अलावा।
अब आप देख लीजिए।
जी
हाँ नहीं नहीं ठीक है ठीक है, एक्सप्लेन किए देता हूँ, आप चाहते हैं एक्सप्लेनेशन।
जी जी जी
अब ये सामने से बीजेपी के मतलब एक इंटरनल सेटिंग भी रहेगी बीजेपी से, फिर चुपके से आके ये भी कहेंगे कि भाई बीजेपी बहुत खराब है, उनकी नीतियों से हम एडजस्ट नहीं कर रहे हैं, उनकी नीतियों के साथ नहीं है, फिर अंदर से जाके मिला वाला गेम भी चलेगा।
अच्छा हाँ हम्म हम्म
तो ये जो चेहरा दो चार पार्टियों का है उत्तर प्रदेश में भी, उसमें हमारी बहन जी की भी पार्टी है मुख्य रूप से, तो इन लोगों को एक्सपोज करना बहुत जरूरी है कि बीजेपी को हटाना कौन चाहता है।
अच्छा जी जी तो क्यों गठबंधन कर लेते हो? गठबंधन मत किया करिए आप। जी गठबंधन मत किया करिए, आप भी स्वतंत्र लड़िए चुनाव, गठबंधन करने की जरूरत नहीं है फिर भाई।
जी गौरव भाई, गठबंधन देखिए देखिए गठबंधन का इतिहास हिंदुस्तान में रहा है।
जी जी
हमने अगर कर लिया गठबंधन तो वो गुनाह है क्या?
जी नहीं, गुनाह वाली बात नहीं, पर जी बिल्कुल गुनाह नहीं है जी।
ये कोई गुनाह है?
ठीक है
बीजेपी तो बिल्कुल सवाल नहीं उठा सकती, क्योंकि पैंतालीस से पचास गठबंधन तोड़े बैठे हैं, हमने छह से आठ गठबंधन हमारे टूटे हुए और सम्मान के साथ टूटे हैं।
जी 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 ठीक है जी ठीक है ठीक है तारिक भाई, समय कम है, समय कम है, ठीक है ठीक है जी बोलिए बोलिए।
कहाँ कुछ हो रहा है, सब अपना एक्सपेंशन कर रहे हैं। लास्ट बात लास्ट बात राजभर साहब अपना एक्सपेंशन कर रहे हैं, इधर शिवपाल साहब अपना एक्सपेंशन कर रहे हैं, लेकिन अगर राजनीतिक रूप से कोई आरोप होगा, ये कोई पर्सनल आरोप नहीं, तो राजनीतिक रूप से वो आरोप उन पार्टियों पे लगाया जाएगा, लगाता रहूंगा मैं, और जो सच बात है उसको कहने में कोई एतराज नहीं।
जी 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 ठीक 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 है सतीश भाई अपनी बात पूरी करिए, संतोष भाई की बात लेते हैं।
जी गौरव जी, देखिए अभी मैंने तथाकथित की बात की तो हमारे पैनलिस्ट जो साथी बैठे हुए हैं तारिक भाई, इन्होंने अपनी विचारधारा को मार्क्स की विचारधारा से जोड़ दिया, और जबकि समाजवाद मार्क्स की विचारधारा से प्रभावित नहीं है।
जी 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 नहीं है बिल्कुल।
देखिए मार्क्स की विचारधारा जो है अति है, मतलब वामपंथ विचारधारा है।
जी जी
जिस तरीके से पैनलिस्ट भाई भारतीय जनता पार्टी के बैठे, इनको मैं दक्षिणपंथी विचारधारा का मानता हूँ।
अच्छा
तो दक्षिणपंथ और वामपंथ से
गौरव भाई समझिए बात,
जी
बनाकर चलने वाली समाजवादी विचार।
मैं और एक्सप्लेन करता हूँ।
जी सुन लीजिए सुन लीजिए पहले।
लोहिया ने कहा अति सर्वत्र वर्जयेत की फार्मूले की बात की।
जी
उन्होंने यह कहा कि अति किसी चीज की अच्छी नहीं होती, चाहे वो दक्षिणपंथ हो चाहे वामपंथ हो।
जी जी
तो तथाकथित को इन्होंने स्वयं परिभाषित कर दिया।
जी।
जब ये समाजवादी विचारधारा की बात करते हैं, अपने आप को मार्क्स की विचारधारा से जोड़ देते हैं, तो उसी समय तथाकथित समाजवादी की विचारधारा को स्वतः ही प्रमाणित कर देते हैं।
जी। जी।
कहने का अर्थ यह है कि हम उन, चाहे दक्षिण पंथ हो चाहे वाम पंथ हो, उन दोनों पंथों के बीच की विचारधारा को स्वीकार करते हैं, अर्थ की हम भर्त्सना करते हैं, चाहे वो दक्षिण पंथ हो चाहे वाम पंथ हो।
जी। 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 जी।
समाजवादी विचारधारा इस विचारधारा पे चलती है।
ठीक।
यही विचारधारा लोहिया की है, यही विचारधारा जयप्रकाश की है, यही विचारधारा आचार्य नरेंद्र देव जी की है।
जी। जी। जी।
इसीलिए मैं कहता हूं कि समाजवाद पे ऐसे लोग जिनको मैं कहता हूं तथाकथित, पहले इनको अध्ययन करना चाहिए और अध्ययन करने के बाद जो है उस रास्ते पे चलने का प्रयास करना चाहिए।
जी। हम्म। जी। जी।
जब अध्ययन नहीं करते तो रास्ते पे चलेंगे कैसे?
जी।
सबसे बड़ा प्रश्न ये है।
जी।
तो इनके नेता को भी मैं
गौरव भाई
जी
किए हैं तो शिवपाल जी से, आदरणीय शिवपाल सिंह यादव जी से सीखें।
जी।
देखिए तमाम वरिष्ठ समाजवादी विचारधारा के लोग अभी भी उत्तर प्रदेश और देश के अंदर हैं, उनके पास बैठे, जाने, समझें, पार्टी को खड़ा करें, पार्टी विराट बने।
जी। जी।
मैं तो कहता हूं कि समाजवादी विचारधारा आगे बढ़े, मैं तो बार बार कहता हूं, लेकिन तथाकथित समाजवादी विचारधारा को आगे बढ़ने बढ़ने से उत्तर प्रदेश और देश को खतरा है, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म। जी। जी। अच्छा ठीक है, पर जिस तरह बोल रहे थे इंटरनल सेटिंग चल रही है और सेटिंग के कारण सब गड़बड़ हो रहा है, ये भी बोल रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं आपके ऊपर।
तो हमारे देखिए आरोप, देखिए मैं स्पष्ट कर दूं कि आरोप की जहां तक बात आती है, जो इनके साथ होगा वो अच्छा है और जो इनके साथ नहीं होगा वो बुरा है।
हम्म। जी। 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 जी।
ये नूरा कुश्ती खेलते हैं, इनको यही नहीं पता होता है कि हमारे साथ कौन है कौन नहीं है।
अच्छा। अच्छा।
ये यही नहीं जान पाते हैं कि
ठीक है, ठीक है संतोष भाई
लोग हमारा साथ देंगे भी कि नहीं देंगे यही नहीं पता रहता इनको कि जवाब
जी।
गौरव भाई,
क्या देंगे, हमारे
जी जी बोलिए।
गौरव भाई जवाब दे दूं अपने बड़े भाई का मैं।
समझ में यही नहीं आता है।
जी जल्दी बोलिए तारिक भाई, समय कम है।
देखिए देखिए उन्होंने, देखिए गौरव भाई, मैंने कहा कि जब तक सोशलिज्म की बात नहीं होगी, मैं बाय डेफिनेशन बताता हूं कि सोशलिज्म और और, और इसकी शुरुआत कहां से हुई, साम्यवाद की और समाजवाद।
जी। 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 हम्म। हम्म। जी। जी।
बगैर साम्यवाद की बात किए, क्योंकि साम्यवाद की डेफिनेशन ये बताती है कि जो सरकार के संसाधन हैं वो आम जनमानस में बराबर से नहीं,
जी। हम्म।
साम्यवाद पे मत जाइए, साम्यवाद एक दूसरी चीज है,
जिसकी जितनी जरूरत हो
जी।
साम्यवाद पूरे विश्व से समाप्त हो चुका है,
उस हिसाब से
जी।
केवल अब समाजवाद बचा है।
डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाएं। समझिए बात।
विश्व में एक भी साम्यवादी व्यवस्था का
फिर जो समाजवाद की डेफिनेशन
जी।
देश आप बताइए जो यथार्थ के
है वो ये कहती है कि
जी।
धरातल पर खड़ा हो, तो आप साम्यवाद को खत्म कर दीजिए।
जिसको जितना ज्यादा वो कर सकता है
जी।
देखिए रूस टूट चुका है,
उसकी एबिलिटी के
जी।
बोरिस येल्सिन के जमाने से टूट चुका है, गोर्बाचोव के जमाने से टूट चुका है।
हिसाब से जो सरकारी संसाधन है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए।
हम्म।
तो बगैर जब तक दोनों चीज की बात नहीं
अभी आपने गोर्बाचोव को श्रद्धांजलि दी, उस जमाने से
ठीक है भाई,
करेंगे तब तक जो
टूट चुका है। तो साम्यवाद की
ठीक है,
समतामूलक समाज की बात नहीं
बात मत कीजिए, आप
ठीक है, हो गया,
हो पाएगी।
समाजवाद पे आइए।
गौरव भाई, मेरे कहने का मतलब।
हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। संतोष भाई आपको मेरी आवाज़ आ रही है? संतोष भाई आपको मेरी आवाज़ आ रही है बी जे पी से?
हाँ हाँ आ रही आ रही आवाज आ रही है।
संतोष भाई आप अपनी बात पूरी करिए, मैं चर्चा खत्म करता हूँ, बोलिए।
मैं मैं गौरव जी एक बात कहना चाहता हूँ, हम लोग अपने बेसिक मुद्दे पे से भटक रहे हैं।
जी जी
हम किसी के विचारधारा की बात कर रहे हैं, हम किसी के पार्टी में कौन गया, कौन उठा, कौन मनाया, कौन आया, कौन गया, ये मुद्दा है ही नहीं है।
जी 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 जी
देखिए आज के आज के परिवेश में देश में बहुत अनेकों मुद्दे पड़े हैं, किसी के परिवार और पार्टी के हम लोग सुलझाने के लिए डिबेट में नहीं बैठे हैं।
जी जी जी
तो मैं निवेदन करूंगा कि हम लोग मुद्दे पे ही बात करें, बाकी का विषय कोई है नहीं।
पर उसमें कोई बात करना चाहता है संतोष भाई?
बड़ा अच्छी
यहाँ पर ट्वीट बार छिड़ा हुआ है आपसे में ही, कोई सौ विधायक का न्योता दे रहा है तो कोई और दे रहा है।
जी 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 एक चीज एक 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 चीज जरूर कहूंगा, बिल्कुल अगर कोई इस तरह का करता है तो करना नहीं चाहिए, मुद्दे की बात भी होनी चाहिए।
जी, जनता के मुद्दों की बात करता कौन है? जी जी जी
मैं एक चीज गौरव भाई जरूर कहूंगा कि जो परिभाषा आदरणीय शिवपाल जी के पार्टी के प्रवक्ता जी ने बताया या जो हमारे तारिक भाई बता रहे थे, जितना इन लोगों ने समझाने का प्रयास किया हमको या आपको या देश के लोगों को, मैं एक चीज जरूर निवेदन करूंगा इनसे कि हम कहीं ना कहीं ये सच्चाई है कि देश में बाकी मुद्दों से भटक करके अपने निजी स्वार्थ के लिए अपने निजी मुद्दों को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं।
जी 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 जी
वो चाहे हम, मैं अपनी भी बात कर रहा हूं, ऐसा नहीं है कि मैं बात कर रहा हूं, काउंटर के रूप में आप जो बोलते हैं उसी का जवाब हमको भी देना पड़ता है, तो मजबूरी है कि हम भी अपने मुद्दे से भटक जाते हैं।
जी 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 बिल्कुल जी।
लेकिन निवेदन करूंगा कि देश में बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं, बहुत सारे प्रदेश में ऐसे मुद्दे हैं, हम अपने मुद्दे, रही बात निकाय चुनाव की, निकाय चुनाव आने वाला है, निकाय चुनाव में ही नेता और नेतृत्व तय हो जाएगा, इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं।
जी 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 अच्छा।
मैं पहले भी कह चुका हूं गौरव जी कि ये देश में जितनी भी क्षेत्रीय पार्टियां हैं, इन लोगों ने कम समय में आकर के रात को सोए और सुबह प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री बनने का जो सपना सजो के रखा है, ये देश की जनता गंभीर है, जानती है, देश की जनता को मालूम है, इन्हें ये ये सब बताने की जरूरत नहीं है।
हम्म जी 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 ठीक।
हम कहाँ से आए हैं, कैसे आए हैं, क्या संघर्ष करके आए हैं, किन मुद्दों पे हमने लड़ाई लड़ी है, देश में हमने विपक्ष में और पक्ष में रह करके हमने क्या किया है, सब पूरी दुनिया पूरा देश जानता है, इस चीज को बताने की जरूरत नहीं है।
जी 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 जी
इनसे बस आग्रह इतना करूंगा कि देश दो हज़ार चौबीस के बाद नई दिशा तय करने जा रहा है, भारत का वैभव पूरे दुनिया में लहराने जा रहा है, पूरा देश में भारतीय जनता पार्टी की चौबीस में प्रचंड बहुमत की सरकार बनेगी।
जी अच्छा। अच्छा। ठीक है ठीक है ठीक है
और मैं चाहूंगा कि आइए सहयोग करिए, भारत पूरी दुनिया का नेतृत्व करने जा रहा है, भारत पूरा एक बार विश्व गुरु बन के विश्व के मानचित्र पर स्थापित होने जा रहा है।
जी ठीक है
आप सहयोग करिए, आप मुद्दे के लिए लड़िए, मुद्दे के लिए आप हमसे बहस करिए, आप निजी बातों के लेकर के, कुर्सी को लेकर के, शासन और सत्ता को लेकर के कृपया टीवी पे डिबेट केवल कर पाएंगे, इससे देश और प्रदेश की भला नहीं हो पाएगा, ना देश की जनता का भला हो पाएगा।
ठीक है ठीक है ठीक है आप ठीक ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है आप सभी मेहमानों का इस कार्यक्रम ठीक है ठीक है धन्यवाद भाई। आप सभी मेहमानों का इस कार्यक्रम में आने के बहुत धन्यवाद। तो जो मुद्दा था वो मुद्दा ये था कि जिस तरह से यहाँ पर ट्विटर वार चल रहा है, पोस्टर वार चल रहा है, आपसी में आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है, पर इनके बीच जनता के मुद्दे गायब हैं। जनता के मुद्दे यानी बेरोजगारी, गरीबी, महंगाई और साथ ही साथ जो इस समय इस समय विकास की बात हम करते हैं, कहीं ना कहीं विकास में कुछ जो दिक्कतें हैं वो सामने आ रही हैं। चाहे नगर निकाय चुनाव के अभी शुरुआत के पहले ही आप देख रहे हैं किस तरह से बाढ़ भी है, स्मार्ट सिटी की बात होती है पर उस हिसाब से काम नहीं हो पा रहा है। तो कहीं ना कहीं मेरा मानना यह है कि जो विपक्ष है उसको इस समय सरकार के सामने बताना चाहिए कि भाई ये कमियां हैं, इसको आप दुरुस्त करेंगे तभी जनता को भला हो पाएगा। क्योंकि यहाँ पर सत्ता के लिए सब आना चाहते हैं, सत्ता के लिए मेहनत सब कर रहे हैं, पर कोई सत्ता से जुड़े जिनके जनाधार पे, जिनके वोट पर सत्ता मिलती है, उन्हीं को लोग भूलते जा रहे हैं। और जब तक आप उन लोगों को याद करके राजनीति नहीं करेंगे, उन लोगों को याद करके आप धरातल पर नहीं उतरेंगे, उन लोगों को याद करके आप अपनी व्यवस्थाओं को नहीं मजबूत करेंगे, तब तक सत्ता में आने का जो सुख है और जो उम्मीद है और जो एक निश्चय है वो आपका पूरा होने में संदेह है। अगर वास्तव में पार्टियां चाहती हैं कि आने वाले निकाय चुनाव में और आने वाले दो हज़ार चौबीस के चुनाव में हमको आगे बेहतर प्रदर्शन करना है और सत्ता की कुर्सी तक पहुंचना है, तो ट्वीट की राजनीति छोड़ के, पोस्टर की राजनीति छोड़कर अब आपको धरातल पर उतरना पड़ेगा, तभी आपका अपना सपना सफल कर सकते हैं। अन्यथा जो अब तक हो आया है चौदह सत्रह उन्नीस बाईस, हो सकता है कि वही निकाय चुनाव और वही चौबीस में भी वही परिणाम सबके सामने आए। आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।